नमस्कार दोस्तो आज का lesson इस्टार्ट करने से पहले मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि अगर आप मेरे कुछ और भी courses पढ़ना चाहें तो उसके लिए आप unacademy का मुझे follow कर सकते हैं वहाँ पर मैं as a educator आपके लिए बहुत सारे courses बना के रखा हूँ तो आप उस सारे courses को पर सकते हैं और अपने exam की त्यारिक बहुत अच्छी से कर सकते हैं इसके लिए दोस्तों आपको unacademy का learning app डाउनलोड करना होगा उस app पर मुझे follow कर लीजे मेरी profile ID है unacademy.com slash user slash kumarketan और जितने भी आपके exams की preparation है वह आप कर सकते और चलिए आज का lesson आप लोग स्टार्ट करते हैं नमस्कार दोस्तों एक बाद फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube family magical education में और आज में आपको LTE grade में art subject के कुछ questions को solve कराने वालों तो यहां पर हम आज 15 questions को पढ़ेंगे और यह आपके जितने भी questions है सब art से related हैं और यह आपकी GIC का जो exam हुआ था 2014 में 2014 में जो GIC के exam हुआ था उसके questions यहां पर 15 questions है अब आगे मैं बात कर लूँ अगर तो मैं आपको बता दूँ कि आपको 30 questions का एक first part मिलेगा जो कि GS का होगा आपके exam में और 120 questions का आपको मिलेगा main subject और यहां पर हम दो main subject बात कर रहे हैं arts के बारे में ठीक है GS पर पहले ही मैंने बहुत सारी lessons already upload किये हुए हैं अगर आपने न देखा हो तो ज़रूर सुन को देख लिजगा आज art का part number 1 है तो ऐसे ही आपको बहुत सारी lessons आगे मिलते रहेंगे तो उन सब को अच्छे से देख लिजगा ठीक है और अपने exam की कोई भी preparation से related दिक्कत आत कर आप सारी वीडियो को देख सकते हैं ठीक है चलिए start करते हैं और आपके screen पर पहला कोछ से नहीं आप कि नागर सैली संबंदित है आपको यहां से पूछा हुआ है तो चार option है वास्तु कला से संबंदित है चित्रकला से संबंदित है मुर्तिकला से या फिर आलेखन कला स तो दोस्तों इसका सही आंसर मैं पले बता दो कि यह है वास्तु कला से संबंदित नागर सैली किसे संबंदित है वास्तु कला से ठीक है एक्चलि नागर सैली का जो संबंद है वो भारती स्थापत के कला से है और इस सैली में गुप्त कालीन अधिकांस मंदीरों का निर्मा उतार गधार्म बंदिर रहे वह सबसे स्पसे प्रमुख उधारना आप पहोँ असको उच्ट को सेन दुस्तो कि गांधार कला साली क्सndर से स्हसली प्रभावें ती और और उरोपि असके नहीं नहीं हो गांधार कला या फिस दोसे हैं दोस्तों कि राजा रभी वर्मा ने किस माध्यम में चित्रण कारे किया वो टैल चित्र में या फिर जल रंग में या पेश्टल रंग में या फिर टेमपरा में तो दोस्तों इसका सही आंसर है A option टैल चित्र में ठीक है तो राजा रभी वर्मा जो कमपनी सैली में क सुझाए शित्रों की डिशना करने का स्रे जिसको जाता है राजा रभी बर्माजी को जाता है ठीक है नेक्ष लिए दोस्तों की प्राग है है ठियासिक चित्रों का मुंख्य विसाय क्या था भूद्रिष्य चित्रण व्यक्ति चित्रण पसु आखेट या फिर पौराणी तो सही answer है दोस्तों इसका C option पसु आखेट प्राग्यातियसिक चित्रों का मुखेविसे क्या था पसु आखेट इन्होंने आखेट का क्या मतलबता है hunting, सिकार करना तो सिकार करना होता है पसु का सिकार करना ये मुखेविसे हुआ करता था और इसमें सैल खंडो पर गेरुएं रंग के चित्रों का निर्मार किया गया है चलिए, नेक्स्ट है आपका कि भारती कला का स्वन यूग किसे कहा जाता है मलब किस यूग को प्रागयातिहासिक यूग या फिर गुप्त यूग या मुगल यूग या अधुनिक यूग चारों में से किस यूग को भारती कला का स्वन यूग माना जाता है तो इसका बी ऑप्सन आपका गुप्त यूग बिल्कुल सही आंसर है ठीक है तो भार्तिकला का जो सौन यूग है वो किसको का जाता है गुप्तकाल को का जाता है गुप्तकाल में हिंदु धर्म जैन धर्म और बौध धर्म से संबंदित कलाओं का निर्मार करया गया था और इस समय मुखिता वास्तु कला पर बहुत जादा जोड़ दिया गया गुप्त गुप्तिकाल में ही निर्मित जो मंदिर है वो गुप्तिकाल की भारती कला का प्रमुग देन मानी जाती है ठीक है नेक्षर दोस्तों की चित्रकला का प्राचीन नाम क्या था रूप भेद सिल्प आलेक है या पिर रचनात्मक का तो सही आंसर इसका दोस्तों आपका B-option सिल्प चितरकला का पुरान नाम क्या था सिल्प था ठीक है अब तो सिर्फ चितरकला ही नहीं एक्चुली प्राचीन पौणारी गरंथों में सामेचता पहले चितरकला और वास्तुकला इन दोनों के लिए ही सिल्प कला का प्रयोक की आता था तो यहां पर आपका B option राइट आंसर है नेक्ष्ट को सें दोस्तों कि संसार की सबसे पुरानी लिपी कौन से है ब्रामी लिपी, कुटिल लिपी, या फिर सार्दा लिपी, या फिर देवनागली लिपी तो दोस्तों इसका A option राइट आंसर है ब्राम्ही लीपी जो है वो संसार की सबसे पुरानी लीपी है और ये मौर्य समराट बहुत थी है के प्रचार के लिए जो इस्तंभों पर ब्राम्ही लीपी से के ही ले खुदवाए गए थे ठीके ना जो मोरे सम्राठ थे उन्होंने बहुत धर्म के प्रिचार के लिए इस्तंबो पर कौन सा लिपी यूज किया था ब्राम्ही लिपी इनको पढ़ने में जिनको पढ़ने में सन अठारोसो 1837, 1837, 1837 में जेम्स प्रिंचिप इन्होंने सफलता प्राप्त की सबसे पहले, तो 1837 में सबसे पहले जेम्स प्रिंचिप, इन्होंने सबसे पहले इसको पढ़़ पढ़ पाये थी ये, ब्राम्ही लिपी को monitor, नेक्स टोसन हैं कि गेरु हbrig है गेरू क्या है पेस्टल है भूमिज रंग है जल रंग है या इन में से कोई भी नहीं तो सही आंसर है दोस्तों आपका बी ऑप्शन भूमिज रंग गेरू एक प्रकार का भूमिज रंग है प्रागयातियासी काल से ही गेरू रंग का प्रयोग होता है जिसको आप गेरू भी करते हैं जो भूमी से प्राफ के आता है इसी कारण से इसको भूमिज रंग भी करते हैं ठीक है और प्राग्या थे आसिकालीन चित्रों में अधिकान्स्ता जो है जो भी चित्र उर्थ का पयोग है वो सब गेरुए रंग से ही उनका यूज हुआ है next question है कि खंडगिरी तथा उदाइगिरी यह कहा पर है यह दोनों जगह किस राज्जी में है किस स्टेट में है तो मद्रपरदेश, उत्था परदेश। उडिशा या फिर पर पस्चेम बंगात। तो सही आंसर है दोस्तों आपका C option उडिशा, ये दोनों उडिशा में, खंडगीरी और उदाइगीरी की जो गुफाएं हैं वो उडिशा में हैं, और ये गुफाएं सुंग काल के समय पर निर्मित करवाई गई थी, जो की जैन धर्म से संबंदित है, ठीक है, नेक्स्ट कोसे हैं दोस्तों कि कुराण का मंदिर किस कारण परसिद है, चार ओप्सेन है, सिव भगवान के लिए, सुरिदेता के लिए, विष्णु भगवान के लिए, या फिर सिद्धी विनायक के लिए, तो सही आंसर है दोस्तों आपका सुरिदेता के लिए, कुराण का जो सूर्य मंदिर है उरिसा के पूरी जिले में है और इसका निर्मार गंग वन्सी साशक नरसिंग देव ने कराये था और ये मंदिर जो है, वो सूर्य देव के लिए प्रसित है next है question, की भीम बेटका कहा artist है तो दोस्तों इसका सही answer है बी option होसंगाबाद भीम बेटका आपका होसंगाबाद में स्थित है ये प्राग यहतियासिक कालीन भीम बेटका की जो गुफा है वो मध्य परदेश के राय सेन जिले के होसंगाबाद में स्थित है यहाँ पे टोटल 600 गुफाए है ठीक है और इसमें 275 गुफाओं में चित् लब्ध हो जाएंगे ठीक है नेक्स्ट कोसे ने कि भगवान बुद्र के पहले उपदेश का इस्थल क्या है चार आपसन है सार्नात गया ललित गिरी या फिर जैपूर तो सही आंसर दोस्तों आपका सार्नात भगवान बुद्र ने सबसे पहले जो अपना उपदेश दिया ठीक है नेक्स्ट कोसे ने दोस्तों की धातू से बनी निरत्यकर्ती निरत्यकी मुर्ती की खोज हुई कहां से हुई हडपा से मोहन जोदरों से या फिर मेसर से या फिर मेसोपोटामिया से तो सही आंसर है दोस्तों आपका बी ओप्सन मोहन जोदरों से ठीक है तो सिंदु स सबढ़ कि दो प्रमुख नगर माने जाते हैं हडप और मोहन जोदरों यह दोनों क्या हैं सिंधु सबढ़ के दो प्रमुख नगर इन दोनों पर मैंने प्रॉपर वीडियो भी बना के रखा हुआ है आपका अधे देख सकते हो इसमें मोहन जोद्रों कि खुदाई हुई थी दोस्तों आपका 1922 में और इस वक्त खालास दाज बनर जी ने करवाई थी 1922 में जो यह खुदाई थी यहां पे कहा से की vita की नरतकी की मुर्ति प्राप्थ हुई थी तो दोस्तोंप सी एप फ्रेश को बुनो जो है वो एक गिली पदती है फ्रेंसको चितरर एक भित्ती चितरर विधी है और फ्रेंसको बुनों में गिली भित्ती पर चितरकारी की है या की जाती है यह भी आप कह सकते हो तो एक परकार की यह कैसी पदती है गिली पदती है last question ने इस lesson का दोस्तों कि अजन्ता की गुफाओं की खोज कब हुई 4 ओप्सन दिया है तो चारों में से आपका जो 2 ओप्सन है 18, 19 ये सही है मतलब 1819 में अजन्ता की गुफाओं की खोज की गए थी अजन्ता की गुफाओं जोस्तों महाराश्टा में हैं महाराष्ट नाम का जोराजी है हमारे इंडिया में और यहां पे टोटल तीस गुफाएं हैं यह गुफा बहुत इधन्म से सम्मधित है इन गुफा की खोज 1819 में हुई थी जैसा कि अभी मैंने बताया और इन गुफाओं का निर्माड जो मैक्सिमम निर्माड है वो मैक्सिम सब्सक्राइब करके बेल ऑन कर लिजे और लाइक कमेंट सेयर करना बिलकुल भी मत भूलेगा दोस्तों ठीक है तो आप अपनी जिमितारी नहीं बहुत मैं फटाफट आपको बहुत सारे लेसंस प्रोवाइट कराता जाओंगा हर एक सब्जेट से और उनको आप देखते र आप